Welcome to EINCIS ACADEMY. I hope सभी छात्र अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPPSC से संबंधित कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट्स पर। जनरली छात्रों की मांग जो है लगातार रही है अंतिम उत्तर कुंजी को लेकर, साथ ही कट ऑफ को लेकर, और आयोग इस पर कोई भी स्थिति जो है स्पष्ट नहीं करता है और ना ही कैलेंडर में बताता है कि आपका कट ऑफ किस दिन आएगा, आपका अंतिम संशोधित उत्तर कुंजी कब आएगी। ठीक है, इससे क्या होता है कि छात्रों के मन में जो है संशय हमेशा बना रहता है जो है अपने रिजल्ट को लेकर। और साथ ही चाहे आपकी आरटीआई की कॉपियाँ हों वो भी सही तरीके से नहीं दिखाई जाती हैं, ठीक है, और आयोग की वेबसाइट पर भी ये उपलब्ध नहीं होती। जबकि कई सारे आयोग हैं जो इस क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं और अपने आप को इम्प्रूव कर रहे हैं, ठीक है, जो राइट टू इन्फॉर्मेशन है उसको और अच्छे तरीके से लागू कर रहे हैं। साथ ही आपने देखा होगा कि बिहार के अंदर भी जो है अब जो है आयोग के अध्यक्ष ने बोल दिया है कि चाहे मेंस की कॉपी हो या आपका जो है चाहे वो चेक्ड कॉपी हो या अनचेक्ड कॉपी, दोनों कॉपी आपको जो है अब वेबसाइट पर उपलब्ध रहेंगी, चाहे वो सिलेक्टेड हो या नॉन सेलेक्टेड। ठीक है, इसी तरह के उत्तराखंड पीसीएस में भी आप देखते हैं कि वहाँ भी कॉपियाँ जो है आपकी डाल दी जाती है। इससे क्या होता है, ट्रांसपेरेंसी आती है और छात्रों के मन में आयोग के प्रति जो है एक जो है विश्वास जो जागता है, जिससे जो है सारी चीज़ें अच्छे से सुगम तरीके से होती हैं और छात्र को भी अपना जो है आकलन करने में आसानी होती है। ठीक है, तो इस तरह की चीज़ों को लेकर छात्र लगातार मांग कर रहे हैं। ठीक है, इलाहाबाद में भी जो है कई छात्र जो ग्रुप्स हैं वो लगातार जो है डिमांड आयोग के पास करते रहते हैं, बट कोई स्ट्रांग कम्युनिटी ना बनने की वजह से इन चीज़ों पर यहाँ पर फिलहाल तो एक्शन नहीं लिया जा पा रहा, बट अदर स्टेट में चीज़ें कुछ न कुछ जो है अच्छी होती दिखाई दे रही हैं। अब छात्र की एकजुटता ना होने की वजह से यहाँ पे आपको कुछ खास परिणाम देखने को नहीं मिल रहा है, फिर भी न्यूज़पेपर के माध्यम से चीज़ें देखने को मिलती रहती हैं। तो आज ही आज जो है प्रयागराज से एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ जो निकल के आई है, जो कि एक आशा का किरण थोड़ा सा दिखाई देती है। उत्तर कुंजी कटाफ पर स्थित स्पष्ट करे UPPSC. ठीक है, अभ्यर्थी चाहते हैं कि कैलेंडर में शामिल हो प्रस्तावित तिथि। क्या है, देखते हैं आज की खबर। UPPSC की ओर से संशोधित उत्तर कुंजी कटाफ एवं प्राप्तांक को लेकर स्थिति स्पष्ट न किए जाने से अभ्यर्थी परेशान हैं। वे चाहते हैं कि आयोग आवेदन प्रक्रिया के दौरान ही स्पष्ट कर दे कि संशोधित उत्तर कुंजी और कटाफ अंक कब जारी किए जाएंगे। आयोग पीसीएस 2018 से पहले तक अंतिम चयन परिणाम वाले दिन ही कटाफ अंक जारी करता था, साथ ही संशोधित उत्तर कुंजी पहले ही जारी कर दी जाती, लेकिन अब अंतिम चयन परिणाम के बाद ही उत्तर कुंजी और कटाफ अंक जारी किए जा रहे हैं। आयोग यह सूचना तो पहले से दे रहा है कि उत्तर कुंजी और कटाफ अंतिम चयन परिणाम के बाद जारी कर दिए जाएंगे, लेकिन इसके लिए कोई तिथि निर्धारित नहीं है। अभ्यर्थी को अंतिम चयन परिणाम जारी होने के एक साल बाद तक उत्तर कुंजी और कटाफ के लिए इंतजार करना पड़ता है। अभ्यर्थियों को इससे दो तरह के नुकसान हो हो रहे हैं। क्या क्या नुकसान हो रहे हैं आपके? एक, उत्तर कुंजी देर से आने के कारण सवाल गलत होने की स्थिति में अभ्यर्थी मजबूती से अपना दावा पेश नहीं कर पा रहे हैं और अगली परीक्षा के लिए बेहतर ढंग से तैयारी भी नहीं कर पा रहे हैं। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के मीडिया प्रभारी प्रशांत पांडे का आरोप है कि आयोग जानबूझकर देर से उत्तर कुंजी कट ऑफ अंक जारी कर रहा है। तो पहले चीज़ तो हमें प्रशांत पांडे जी को बहुत धन्यवाद देना चाहिए, जो लगातार जो है छात्रों की मांग जो है आयोग तक पहुंचा रहे हैं और मीडिया के माध्यम से कहीं ना कहीं ये बात आयोग तक पहुंच रही है, ठीक है। अगर यही एकजुटता हो तो कहीं ना कहीं बात को अच्छे तरीके से प्रस्तुत किया जा सकता है, ठीक है। शांतिपूर्ण ढंग से जो है बात पहुंचाई जा सकती है, ठीक है। मुख्यमंत्री तक बात पहुंचेगी तो डेफिनेटली संज्ञान में आएगी, तो कुछ न कुछ सुधार होने की दफ़ा में आयोग शायद जा सकता है, ठीक है। फिलहाल कुछ सुधार करने कंडीशन में है। अभी आप जानते हैं अस्सी लोगों को कहीं ना कहीं बाहर किया गया है, बट ये ऊँट के मुंह में जीरा वाली बात है। इस चीज़ को लोग इतने बड़े पैमाने पर प्रस्तुत कर रहे हैं चैनल के माध्यम से कि क्या कर दिया आयोग ने, ठीक है। ऑलरेडी ये जो लोग कार्य कर रहे थे ये अन अनस्किल्ड लोग हो चुके थे, ठीक है। अब आने वाले जो नए लोग हैं, बताया तो जा रहा है कि अलग अलग अच्छे डिपार्टमेंट से आएंगे, बट किस तरीके के लोग आएंगे, हो सकता है आयोग के अध्यक्ष अपने हिसाब से चीज़ों को करना चाह रहे हों, तो इसमें कुछ भी कहना सही नहीं होगा। जब तक चीज़ें, सबसे बेटर हथियार जो है वो आरटीआई है, और सबसे अच्छा कॉपी चेकर होता है छात्र स्वयं खुद। अगर छात्र को खुद उसकी कॉपी दिखा दी जाएगी, वो सबसे अच्छे से अपना आकलन कर सकता है, ठीक है। तो आप क्या करिए, सीधे वेबसाइट पर चीज़ों को डाल दीजिए, आयोग छात्र खुद देख लेगा कि भाई क्या कमियां थी क्या कमियां नहीं थी, वो अपने हिसाब से इम्प्रूव कर लिया। क्योंकि अभी फ़िलहाल के दिनों में मैं <clears throat> इलाहाबाद में भी था, इसके बाद मुखर्जी नगर दिल्ली में था, गोरखपुर में था, कई छात्रों से बात हुई कि लास्ट ईयर उन्होंने बताया कि लास्ट ईयर जब देखा गया तो मेरे मार्क्स जो है एस और हिंदी के अंदर हंड्रेड प्लस थे, और अचानक से अगली साल क्या हुआ, जब मेरे मार्क्स जीएस में इंप्रूव हो गए तो मेरे मार्क्स जो है फिफ्टी फाइव से नीचे आ गए। भाई एक साल के अंदर उसने एस ए और हिंदी में ऐसी क्या गलती कर दी कि भाई आपने उसके नंबर जो है सीधे तौर पर पैंतीस नंबर कम कर दिए। तो इस तरह की समस्या, जब छात्र जीएस के अंदर इम्प्रूव करता है तो उसके मार्क्स जो है हिंदी और एस में कम हो जाते हैं, जब उसके मार्क्स एस और हिंदी में आते हैं तो जीएस में कम हो जाते हैं। तो इस तरह की चीज़ें छात्रों के मन में संदेह पैदा करती हैं कि अचानक से पैंतीस नंबर कैसे कम हो गए, वो भी एस और हिंदी के अंदर। तो इस तरह के कई सारे केसेस देखने को मिलते हैं, जिससे क्या पता चलता है कि छात्रों के मन में कहीं ना कहीं आयोग के प्रति जो है विश्वास की भावना उत्पन्न नहीं हो पा रही है। तो अगर विश्वास की भावना उत्पन्न करना तो सबसे अच्छी चीज़ होती है भाई प्रत्यक्ष प्रमाण की जरूरत होती नहीं है, आप सीधे जो है कॉपी डाल दीजिए, सब अपना कॉपी चेक कर लेंगे, अच्छे पता चल जाएगा भाई क्या मार्क्स है क्या मार्क्स नहीं है, ठीक है। बाकी आप आंतरिक परिवर्तन करते रहिए अपने लेवल पर, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अस्सी लोगों को बाहर करिए, एक सौ बीस लोगों को बाहर करिए, वो सब ठीक है। लेकिन फिर भी बड़े पैमाने में जो सबसे अच्छी चीज़ है कि आप टाइम से उत्तर कुंजी दीजिए, और उत्तर कुंजी आप एक डेढ़ साल बाद दे रहे हैं, इतने में अगला एग्जाम आ जाता है। अरे संशोधित उत्तर कुंजी अगर आपको अपने ऊपर विश्वास है, अगर आपको अपने ऊपर विश्वास है कि आपने उत्तर कुंजी सही बनाई है, तो आपने बिना अंतिम उत्तर कुंजी बनाए तो आपने रिजल्ट दिया नहीं होगा, आपने अंतिम उत्तर कुंजी बना के ही परिणाम जारी किया है। तो अगर आपने जारी किया है तो आपको वो उत्तर कुंजी डालने में क्या दिक्कत है वेबसाइट पर, लेकिन फिर भी अंतिम चयन परिणाम रिजल्ट आपका पीटी का दे देंगे, अंतिम उत्तर कुंजी नहीं डालेंगे। क्या मतलब इस बात का है? इसका मतलब आपको खुद पे स्वयं पे विश्वास नहीं है कि आपने उत्तर सही बनाया है। आपको लगता है कि मैटर कोर्ट में जा सकता है, फिर से छात्र ऑब्जेक्शन कर सकते हैं आपके उत्तर कुंजी को लेकर, यानी कहीं ना कहीं कमी आपके अंदर है। पेपर सही ढंग से आप बना नहीं पाते, पंद्रह से बीस प्रश्न आप गलत करते हैं डेढ़ सौ क्वेश्चन में। आप क्वेश्चन को इम्प्रूव करिए, कमियां आपके अंदर है, बताते हैं आप छात्रों के अंदर। छात्र डिमांड कर रहे हैं, इनकी डिमांड जायज़ नहीं है, हम पहले बता देते हैं। ये सब चीज़ें जो है आयोग कहीं ना कहीं चीज़ों छात्रों को बलगराने का प्रयास करता है, जिससे कहीं ना कहीं छात्र का जो है सबसे ज़्यादा नुकसान होता है, समय की बर्बादी होती है, साथ ही मेंटल प्रॉब्लम भी आती हैं छात्रों को। तो इस तरह से चीज़ें ना की जाएँ, बात जो है ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, ठीक है, एटलीस्ट मुख्यमंत्री तक बात जो है पहुँचनी चाहिए, ताकि कोई ना कोई इसका एक अच्छा जो है निष्कर्ष निकाला जा सके, ठीक है। और वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें ताकि बातें जो है आगे तक ही पहुँच सकें। आखिर रियलिटी क्या है ये हमारे जो है माननीय मुख्यमंत्री जी को भी पता चलनी चाहिए कि सच्चाई क्या है। अगर छात्र परेशान क्यों हैं और आयोग में जो चीज़ें गड़बड़ियाँ हो रही हैं, यानी कि मुख्यमंत्री जी तक बात पहुँचेगी तो डेफिनेटली क्या होगा कि कोई ना कोई जो है कदम आयोग जो है उठाएगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं जो आपसे जनरली आज की न्यूज़ थी, तो मुझे लगा कि चीज़ें आपके बीच रखनी चाहिए। वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद।